Assalam.O.Allikum students, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। Welcome to our channel, welcome to our YouTube video. आप देख रहे हैं Education hub online. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यू एडमिशन कब से ओपन होंगे। तो मैं बता दूं, न्यू एडमिशन ओपन हो चुके हैं 15 जनवरी 2022 से। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बता दिया था कि न्यू एडमिशन 15 जनवरी 2022 से ओपन होने जा रही हैं और मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था online स्टूडेंट्स अपना online फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं और मैनुअल स्टूडेंट कैसे अपनी प्रॉस्पेक्टस लेकर अप्लाई कर सकते हैं और फॉर्म फिल करने का तरीका, सारी information मैंने डिटेल से बता दी थी। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा तो पहले प्रीवियस वीडियो को देख लें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगी। आज की वीडियो हमारी कंटिन्यू स्टूडेंट्स के हवाले से है जो नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल एजुकेशन हब पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। चलें वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपने allama iqbal open university की वेबसाइट पर आ जाना है। आ जाने के बाद यहाँ पर एडमिशन वाले बॉक्स में आने के बाद सबसे पहला ऑप्शन online एडमिशन इनरोलमेंट है, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके पास एक इंटरफेस आ जाएगा। इंटरफेस आने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है CMS for continuing students, आपने सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास एक इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप लोगों ने अपना यूज़र आईडी और अपना पासवर्ड लिखना है। यहाँ पर मैं एक स्टूडेंट का यूज़र आईडी और पासवर्ड लिया था तो मैं वही लॉगिन करके देख लेती हूँ। आप लोगों ने अपना ही लगाना है यूज़र आईडी और पासवर्ड। और यहाँ पर जो लैंग्वेज है आपने इसे इंग्लिश ही सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर लिखा आ रहा है कोर्स रजिस्ट्रेशन, आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा आ रहा है स्टूडेंट इनरोलमेंट, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एकेडमिक लेवल के नीचे जो लिखा है सर्च बार, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। अगर आपको नहीं पता कि आपका सेमेस्टर कौन सा है तो यहाँ से आपने देख लें। ये जो स्टूडेंट है इसने सेमेस्टर 3 के लिए अप्लाई करना है तो मैं इसका सेमेस्टर 3 अप्लाई कर देती हूँ। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर आ रहा है ऐड न्यू रिक्वेस्ट, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देख लें स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये तीन बुक्स तो ऐड हैं, आगे ये दो बुक्स आ रही हैं उर्दू और सिंधी। तो इन दोनों में से कोई एक बुक सेलेक्ट करनी है, तो मैं स्टूडेंट की जो है वो फर्स्ट वाली बुक को सिलेक्ट कर लेती हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर लिखना है ऐड कोर्सेज़, तो ये बुक आपके कोर्स में ऐड हो जाएगी। कभी कभार ऐसा होता है कि यूनिवर्सिटी जो होती है वो सारी बुक्स ऑलरेडी हमारी बता देती है कि आप लोगों की सेमेस्टर में इतनी बुक्स हैं और हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पर ऐड नहीं थी सो मैंने इसलिए ऐड किया है। और इसके बाद नीचे यहाँ पर लिखा है टोटल पेएबल अमाउंट, आपको इसके लिए अमाउंट भी पे करनी पड़ेगी। पे करने के बाद आप लोगों ने ये ऑप्शन आ रहा है सबमिट। सबमिट के ऑप्शन करने के बाद आपके पास दो पेज आएंगे। चलान फॉर्म जिसे हम कहते हैं, एक आपने उसका प्रिंट निकलवा के एक अपने पास रख लेना है और एक बैंक में जमा करवा देना है। जब आप फ़ीस जमा करवाएंगे तो बैंक में उसको जमा करवाना पड़ेगा। बैंक जमा करवाने के बाद आप दो तीन दिन इंतज़ार करें। कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं कि हम लोगों ने फ़ीस भी पे कर दी थी लेकिन हमें पता ही नहीं कि हमारी बुक ऐड हुई है नहीं हुई, तो आप लोगों को दो तीन दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने CMS पोर्टल पर अपनी आईडी लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद वहाँ पर फॉर्म के आगे लिखा आएगा पेड। पेड का मतलब ये होगा कि आप लोगों की फ़ीस सबमिट हो चुकी है और आप लोगों की बुक भी ऐड हो गई है। तो इसका ये मतलब होगा कि आप लोगों ने जो बुक ऐड की थी वो बुक ऐड हो चुकी है। तो स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स को ये भी होता है कि वो लोग गलत बुक को ऐड कर लेते हैं जो नहीं करनी थी, या ऐसी बुक ऐड कर लेते हैं जिनको उनको पता ही नहीं होता और बाद में उसे चेंज करना चाहते हैं। तो उसके लिए भी आपको पैसे देने पड़ेंगे। पैसे वो आप, आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दें। अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं उस पर भी एक वीडियो डिटेल से बना दूँगी। तो स्टूडेंट अब दें मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।